Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, एनएमसी चेयरमैन सर का जो आज वेबिनार होना था 27 जून 23 को, वो कंप्लीट हो चुका है और अभी ये बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि 2019 बैच से ये जो नेक्स्ट एग्जाम है ये लागू हो जाएगा। यानी जो अभी फाइनल ईयर में स्टूडेंट हैं, 2019 में जिन्होंने admission लिया था, 2019 बैच के स्टूडेंट हैं, उनसे ये नेक्स्ट एग्जाम लागू होने जा रहा है और ये पहली बार नवंबर 2023 में कंडक्ट होगा। दूसरा एग्जाम इसका मई 24 में कंडक्ट होगा। नेक्स्ट एग्जाम साल में दो बार कंडक्ट होगा, नवंबर या फिर दिसंबर, मई या जून में। तो ये साल में दो बार होगा और ये पहली बार नवंबर 2023 में कंडक्ट होने जा रहा है। अब इसमें क्या क्या होगा, नेक्स्ट वन में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे और ये कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, ये क्लियर हो चुका है। और इसमें जो पेपर का जो लेवल होगा, इसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा, वो इस प्रकार से होगा कि प्रॉब्लम एनालिटिकल स्किल टाइप की जो क्वेश्चन होंगे 60 से 70% के होंगे, कंप्रिहेंशन टाइप के क्वेश्चन होंगे 20 से 30% होंगे, ये 30% होंगे, और रिकॉल टाइप के 5 से 15% के ये क्वेश्चन होंगे। इसमें must know 60, nice to know 30 और मे नो 10% के क्वेश्चन होंगे। इसमें इसका लेवल होगा, इस प्रकार के क्वेश्चन का लेवल होगा ये। इसके बाद में हम बात करते हैं कि कितने हावर्स का पेपर होगा, कितने मार्क्स का पेपर होगा, ये कितने क्वेश्चन होंगे इसमें। तो पहले भी एक ड्राफ्ट आया था, उसमें ये कहा गया था कि 540 मार्क्स का ये पेपर होगा। ये 2 साल पहले भी मैंने वीडियो बना के बताया था कि ये जो नेक्स्ट वन का एग्जाम होगा वो 540 मार्क्स का होगा, यूएसएमएलई पैटर्न पर ये एग्जाम लिया जा रहा है। उस समय भी मैंने आपको वीडियो बना के बताया था और कल के वीडियो भी में मैंने ये बताया है कि जो टोटल सब्जेक्ट्स होंगे वो 6 सब्जेक्ट होंगे, 3 मेन सब्जेक्ट होंगे, 3 सब सब्जेक्ट होंगे। मेडिसिन, सर्जरी, ओबीजी का जो पेपर होगा 120 क्वेश्चंस होंगे उसमें, और ये 120 मार्क्स का, यानी कि मेडिसिन का 120, सर्जरी 120 और ओबीजी 120, क्वेश्चन भी उतने होंगे, मार्क्स भी उतने ही होंगे। 3 आवर्स का ये पेपर होगा। इसके बाद पीडिया, ईएनटी और ओप्थाल, ये तीनों के 60-60 क्वेश्चन होंगे, 60-60 मार्क्स के, 1.5 आवर्स का ये पेपर होगा। तो ये इस प्रकार से पेपर डिस्ट्रीब्यूशन है नेक्स्ट वन एग्जाम का। इसके बाद इसका जो टाइम Schedule रहेगा एग्जाम का, मेडिसिन का 3 आवर्स का रहेगा, 2 आवर्स ब्रेक रहेगा और उसी दिन पीडिया का एग्जाम लग जाएगा 1.5 आवर्स का। नेक्स्ट डे रेस्ट रहेगा।
इसके बाद में सर्जरी का पेपर रहेगा 3 आवर्स का, और नेक्स्ट पेपर 2 आवर्स के ब्रेक के बाद 1.5 आवर्स का रहेगा ENT का। इसके बाद नेक्स्ट डे फिर रेस्ट रहेगा और OBG का पेपर रहेगा 3 आवर्स का, 2 आवर्स का इसमें ब्रेक रहेगा और उसी दिन ऑप्थाल का पेपर लगेगा 1.5 आवर्स का। तो इस प्रकार से पेपर का डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा ये एग्जाम का, यानी कि 3 दिन के अंदर आपकी नेक्स्ट वन एग्जाम कंप्लीट हो जाएगी और 540 मार्क्स का ये पेपर रहेगा नेक्स्ट वन का। 50% हम जानते ही हैं MBBS के दौरान 50% पासिंग मार्क्स चाहिए होता है। इसमें सारे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे। नेक्स्ट टू में भी सारे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे और ये इंटर्नशिप खत्म होने के बाद नेक्स्ट टू एग्जाम लिया जाएगा इसमें। इसके बाद में नेक्स्ट टू के लिए सब्जेक्ट्स भी जो होंगे, मेडिसिन होगा, सर्जरी होगा, OBG होगा, पीडिया होगा, ENT होगा, ऑप्थाल होगा। तो ये सारे सब्जेक्ट जो इसमें एक PMR subject भी ऐड किया है, ये सारे के सारे सब्जेक्ट इसमें नेक्स्ट टू में भी होंगे जो इंटर्नशिप के बाद होगा। नेक्स्ट वन एग्जाम नवंबर में हो जाएगा, नेक्स्ट टू इंटर्नशिप कंप्लीट होने के बाद में मार्च में इसका Schedule जारी होगा। मार्च के अंदर ये लगने की पॉसिबिलिटी है। टाइम Schedule ये अभी इसका नेक्स्ट टू का दिया नहीं है, लेकिन नेक्स्ट वन का टाइम Schedule दे दिया गया है। ये नवंबर 2023 में फर्स्ट एग्जाम होगा और मई 2024 में ये नेक्स्ट वन फिर से लागू होगा। जिन कैंडिडेट ने नवंबर में पास नहीं किया है वो मई 2024 में नेक्स्ट वन का एग्जाम दे सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है। जिन्होंने पास किया है वो भी दे सकते हैं पीजी स्कोर के लिए, जिन्होंने पास नहीं किया है वो भी दे सकते हैं। इसका जो टाइम Schedule है मैंने कल के वीडियो में भी बता दिया था। जो नेक्स्ट वन का एग्जाम है मई और नवंबर में लगेगा ये, और दिसंबर इसमें जून में और दिसंबर में रिजल्ट आ जाएगा इसका। इसके बाद में जो फाइनल ईयर का पार्ट 2 है, जो यूनिवर्सिटी एग्जाम होता है, वो पार्ट 2 तो लगेगा, पार्ट 2 जो फाइनल ईयर का पार्ट 2 है उसके बाद यूनिवर्सिटी एग्जाम होती है, वो यूनिवर्सिटी एग्जाम नेक्स्ट वन के बाद में होगी। नेक्स्ट वन के बाद में प्रैक्टिकल और क्लिनिकल एग्जाम होगी, यूनिवर्सिटी एग्जाम होगी जो अभी भी होती है, वो फर्स्ट वीक के जून के और दिसंबर के फर्स्ट वीक में हो जाएगी। थर्ड वीक में जून और दिसंबर में रिजल्ट आ जाएगा। इंटर्नशिप स्टार्ट हो जाएगी फर्स्ट जनवरी में और जुलाई में, 2 बार इंटर्नशिप होगी इस बार। यानी कि जिन कैंडिडेट्स ने नवंबर की एग्जाम कंप्लीट कर ली है, क्लियर कर ली है, उनकी जो इंटर्नशिप है वो फरवरी में स्टार्ट हो जाएगी, सॉरी जनवरी में स्टार्ट हो जाएगी। और जो मई महीने में नेक्स्ट वन का एग्जाम दे रहे हैं और उन्होंने क्लियर कर लिया है, उनकी इंटर्नशिप जुलाई में होगी। अभी एक ही बार इंटर्नशिप शुरू होती थी, अब नेक्स्ट वन लागू होने के बाद 2 बार ये इंटर्नशिप स्टार्ट होगी, जनवरी और जुलाई मंथ में, सॉरी जुलाई मंथ में होगी ये। इसके बाद नेक्स्ट 2 लगेगा थर्ड वीक जून में और दिसंबर में नेक्स्ट 2 लगेगा और इसका रिजल्ट आ जाएगा फोर्थ वीक ऑफ जून और दिसंबर में आ जाएगा इसमें। तो इस प्रकार से नेक्स्ट 1 और नेक्स्ट 2 का Schedule है। सप्लीमेंट्री एग्जाम भी है, सितंबर और मार्च में दे सकते हैं, रिजल्ट भी इसी में आ जाएगा। पोस्ट ग्रेजुएट जो कोर्सेज हैं पीजी के, मई जून में counseling होगी और जुलाई से स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये पूरा Schedule आ चुका है नेक्स्ट 1 और नेक्स्ट 2 का। तो ये कंफर्म हो चुका है, नेक्स्ट 1 एग्जाम लगेगा 2019 बैच से, दिसंबर और सॉरी नवंबर और मई महीने में लगेगा और सभी कैंडिडेट को अभी नेक्स्ट एग्जाम देना ही होगा। अब इसकी प्रैक्टिस के लिए एक मॉक टेस्ट रखा गया है। ये मॉक टेस्ट 28 जुलाई 23 को होगा, जिसमें सभी कैंडिडेट्स के लिए रहेगा, जो फाइनल ईयर के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए, सभी के लिए रहेगा। एम्स दिल्ली इसको कंडक्ट करवाएगा और 28 तक इसके registration कर सकते हैं आप एग्जाम के लिए, इसके लिए मॉक टेस्ट के लिए। ये सीबीटी ही होगा, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा। वीडियो के लास्ट में सारांश यही निकलता है, नेक्स्ट एग्जाम लागू हो चुका है, 2019 बैच से लागू हो गया है। फर्स्ट एग्जाम दिसंबर 2023 को नेक्स्ट 1 लगेगा। नेक्स्ट 1 का दूसरा एग्जाम मई 2024 में लगेगा। जिन्होंने नवंबर 2023 में पास नहीं किया है वो भी दे सकते हैं, जिन्होंने पास किया है वो भी दे सकते हैं पीजी स्कोर के लिए। नेक्स्ट 2 एग्जाम इंटर्नशिप के बाद होगा। नेक्स्ट 1 एग्जाम लगने के बाद, क्लियर करने के बाद यूनिवर्सिटी एग्जाम होगा और उसके बाद इंटर्नशिप होगी और फिर नेक्स्ट 2 करने के बाद में, नेक्स्ट 2 क्वालिफाई करने के बाद में डिग्री मिल जाएगी MBBS की और नेक्स्ट 1 के स्कोर पर पीजी में admission मिल जाएगा। तो ये जानकारी थी नेक्स्ट 1 के बारे में, ये बिल्कुल क्लियर हो चुका है। अभी तक इसके बारे में डाउट्स थे, कंफ्यूजन थे काफी सारे स्टूडेंट को, वो सारे क्लियर हो चुके हैं। 540 मार्क्स का पेपर होगा, 6 सब्जेक्ट का पेपर होगा, 3 मेन सब्जेक्ट होंगे, 3 सब सब्जेक्ट होंगे। मेन सब्जेक्ट 3 आवर्स का पेपर होगा, 3 दिन के अंदर ये एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा। तो ये जानकारी नेक्स्ट 1 के बारे में मैंने आपको दे दी है। इसी प्रकार के वीडियो के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। नीट counseling रिलेटेड हमारे चैनल पर सारी इंफॉर्मेशन मिलती है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक व ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।